आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, the question is two light strings of length 4 cm and 3 cm are tied to a bob of weight 500 gram. The free ends of the strings are tied to pegs in the same horizontal line and separated by 5 cm. The ratio of the tension in the longer string to that in the shorter test string is. देखिए हमें टेंशन निकालना है। एक ऐसा अरेंजमेंट किया गया कि दो पॉइंट जिनके बीच की दूरी पाँच सेंटीमीटर रखी गई है। ओके, जैसे यहाँ पर दे रखा है पाँच सेंटीमीटर। और एक स्ट्रिंग है जो चार सेंटीमीटर का है, एक स्ट्रिंग है जो कि तीन सेंटीमीटर का, चार सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर का। तो ये हम जानते हैं कि ये केस होता है तब ये इन दोनों के बीच में एंगल जो होता है वो कितना होता है, नब्बे डिग्री होता है। ओके, ये दो पॉइंट पे इन्हें हिंज कर दिया गया और यहाँ से एक बॉब अटैच कर दिया गया जिसका मास कितना है 500 ग्राम, जिससे हम लोग लिख सकते हैं वन बाई टू के जी। ओके, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए कि यहाँ पर हम मान लेते हैं यहाँ पर टेंशन टी वन होगा, यहाँ पर टेंशन टी टू होगा। और हमसे बोला है कि लॉन्गर स्ट्रिंग से का टेंशन अपॉन में शॉर्टेस्ट स्ट्रिंग, मतलब T one longer string upon T two shortest string का टेंशन का रेशियो हमें निकालना है। ओके, तो यहाँ देखिए आप कि इस पे अगर हम लोग 90 डिग्री ड्रॉ करें तो क्या होगा। देखिए ये एंगल 90 डिग्री है और ये अगर हम लोग थ्री बाई फाइव बन रहा है तो ये एंगल कितना बन रहा होगा इस ट्रायंगल में। अगर मान लीजिए पॉइंट ए बी और सी नाम दूँ, ट्रायंगल ए बी सी में ये एंगल अगर 90 डिग्री है तो ये एंगल कितना होगा, थ्री बाई फाइव मतलब कि थर्टी सेवन डिग्री, और फोर बाई फाइव होने का मतलब ये क्या है कि फिफ्टी थ्री डिग्री। अब यहाँ पर मैंने 90 डिग्री ड्रॉ कर दिया है इस पे पॉइंट पे एकदम, तो यहाँ 37 ये 90 डिग्री, तो ये एंगल कितना हो जाएगा 53 डिग्री। ओके, तो अब हम लोग क्या करते हैं कि इस टेंशन का कंपोनेंट हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लेते हैं, तो क्या आएगा T one cos fifty three, cos fifty three कितना होता है four by five, sorry three by five होता है। ओके, और हम लोग टी टू यहाँ पे देखें तो ये थर्टी सेवन डिग्री है। ओके, तो थर्टी सेवन डिग्री है यहाँ पे, और यहाँ ये एक्चुअली ये फोर बाई फाइव होगा क्योंकि साइन आ रहा होगा, T one T one sine fifty three degree और साइन फिफ्टी थ्री डिग्री की वैल्यू फोर बाई फाइव होती है। यहाँ पर क्या आ रहा होगा? T two sine thirty seven degree तो कितना हो जाएगा? T two sine thirty seven degree की वैल्यू कितनी होती है? इसकी वैल्यू होती है थ्री बाई फाइव ओके और क्योंकि इनको ये ऐसे ही लटका हुआ है तो यानी कि ये तो क्लियर है कि हॉरिजॉन्टल फोर्स जो है वो इक्वल होंगे। तो हम यहाँ से कह सकते हैं T one into four by five ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का टेंशन का फोर्स और ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का force T two into three by five equal होंगे। तो यहाँ से देख लीजिए, हमें T one by T two का रेशियो निकालना है T one by T two कितना आ जाता है, ये फाइव कट जाएँगे, ये थ्री बाई फोर आ जाता है, ओके। और हमसे यही रेशियो पूछा गया था तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Option B will be correct, okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।